Hello everyone, this is Shahnila and I welcome to my YouTube channel Study Edushino. आज का टॉपिक है Sigirya गुफा। आज हम लोग पढ़ेंगे Sigirya गुफा को पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोगों ने कई गुफाओं को पढ़ा है। बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो नोट्स बना रहे हैं, क्योंकि आप कमेंट करते हैं कि मैम नोट्स बना रहे हैं तो आप बता दीजिए दिया करिए कि कौन से टॉपिक हम लोग पढ़ चुके हैं या कौन से टॉपिक आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो देखिए, Sigirya गुफा से हम लोगों ने पहले पढ़ा था जोगीमारा पढ़ा, फिर हम लोगों ने पढ़ा अजंता पढ़ा, फिर हम लोगों ने पढ़ा बाघ पढ़ा, आज हम लोग पढ़ेंगे Sigirya गुफा पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसी वाइज से, इसी क्रम से आपको नोट्स बनाने हैं। फिलहाल आपको pdf आपको इसका मिल जाएगा Telegram channel पे, लेकिन आप नोट्स बना रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, क्योंकि अपने आप जो खुद से नोट्स बनाते हैं तो आप लिखते लिखते आपको चीज़ें भी याद हो जाती हैं। ठीक है, फिलहाल आपको pdf आपको Telegram channel Study Edushino के जो नाम से वहाँ पर आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। जिस दिन वीडियो, जिस दिन क्लास होती है उसके दूसरे दिन आपको pdf दिया जाता है। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यानी कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे दिया जाता है। ठीक है, तो इससे पहले हम लोग Sigirya गुफा को पढ़ने से पहले हम लोग देख लेते हैं Sigirya गुफा बाहर से देखने में कैसी लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने ये पिक्चर ले रखी है Sigirya गुफा का। तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से बाहर से देखने में Sigirya गुफा लगती है। जब आप जाएंगे श्रीलंका तो आपको ये गुफा देखने को मिल जाएगी। ये यहाँ पर बाहर का नज़ारा देख सकते हैं कि किस तरीके से कितनी भव्य और कितनी ही खूबसूरत जो है ये गुफा लग रही है। ठीक है, यहाँ पर जो है बहुत से बाहर से विदेशी लोग यहाँ पर टूरिस्ट मतलब जो है बाहर से आते हैं, देखने आते हैं, फ़ोटोज़ वगैरह लेते हैं, मूवीज़ वगैरह बनाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर चीज़ें यहाँ पर बनती हैं, यानी कि यहाँ पर जानने की कोशिश करते हैं। फिर यहाँ पर देखिए कैसे तरीके से यहाँ पर लिफ्ट वगैरह लगी है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको चित्र मिल जाएंगे, रूपायनी स्त्रियों के यहाँ पर चित्र मिल जाएंगे। कितने रूपायनी स्त्रियों के चित्र है यहाँ पर अभी हम लोग ये भी चीज़ें सब डिस्कस करेंगे। ये देखिए अदर चीज़ें, हालांकि ये तो प्रतिलिपियाँ ही हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप गुफा जाते हैं तो आपको वहाँ पर इस तरीके के चित्र वहाँ पर बिगड़ी हुई अवस्था में मिल जाएंगे। यहाँ पर ये मेघ कन्या है। ठीक है, तो यहाँ पर बात करते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे Sigirya गुफा पड़ती कहाँ है, इसकी खोज किसने की, इसका निर्माण काल किसने कराया, Sigirya गुफा के गुफाओं में चित्र किसने बनवाया, कितनी रूपायनी स्त्री है, किस तरीके के रंगों का यूज़ हुआ। ठीक है, तो हर एक जो है चीज़ को यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे, वन बाय वन डिस्कस करेंगे और एक एक चीज़ को यहाँ पर समझेंगे और साथ ही में लर्न भी करेंगे, यानी कि वीडियो को देखते ही आपको चीज़ें लर्न भी होनी चाहिए, ये मेरा पर्पस रहता है। तो सबसे पहले बात करें इसकी स्थिति की बात करते हैं तो ये कहाँ पड़ती है, श्रीलंका में पड़ती है। सबसे पहले आपको याद रखना किस देश में पड़ती है, ये श्रीलंका में पड़ती है। श्रीलंका में कोलंबो से, यानी कि श्रीलंका में अगर जाएं और उसमें जब हम कोलंबो जाए तो कोलंबो से उत्तर पूर्व की दिशा में 100 किलोमीटर की दूरी पे एक ज़िला है जिसका नाम क्या है, मटाले ज़िला है। ठीक है, मटाले ज़िले में एक पड़ता है कस्बा पड़ता है जिसका नाम क्या है, सिंगिरी कस्बा है। वहाँ पर एक ऊंची पहाड़ी पड़ती है, जो कितनी ऊंची पहाड़ी है, 600 फीट ऊंची पहाड़ी है। उसके ऊपर क्या है, आपकी Sigirya गुफा है, यानी कि उसके ऊपर जो है आपकी Sigirya गुफा पड़ती है। बात क्लियर हुई। श्रीलंका में कोलंबो से उत्तर पूर्व की दिशा में 100 किलोमीटर की दूरी पे एक ज़िला है मटाले ज़िला।
जहाँ पर एक कस्बा पड़ता है जिसका नाम है सिंहगिरी कस्बा, ठीक है। उस कस्बे में एक क्या है, एक पहाड़ी है। पहाड़ी कितनी ऊंची है? 600 फीट ऊंची पहाड़ी है, 600 फीट ऊंची पहाड़ी है। उस पे सिंगिरिया गुफा अवस्थित है, सिगिरिया गुफा स्थित है या सिचुएटेड है। बात क्लियर हुई? तो यहाँ पर क्वेश्चन है क्या पूछा जाएगा, किस देश में पड़ती है, आपको श्रीलंका याद रखना है। पूछ लिया किस जिले में, तो मटाले जिले याद रखना है। किस कस्बे में, तो आपको सिंगिरी कस्बा याद रखना है। फीट की जो आपकी पहाड़ी है वो कितनी फीट ऊंची है, तो आपको 600 फीट याद रखना है। फिर बात करते हैं यहाँ पर इसका निर्माण काल, यानी कि इसने कब बनी, ऐसे बात करते हैं। तो इसका निर्माण काल यानी कि सिंगिरी गुफा की अगर बात करें, गुफा की अगर बात करें तो ये बनाई थी धातु सेन, एक राजा थे, धातु सेन नाम के एक राजा थे, उन्होंने चार सौ इकसठ से चार सौ उनहत्तर के बीच में सिगिरिया गुफा का निर्माण कराया था। लेकिन अगर बात हो इसमें जो चित्रकारी है, जो चित्र बने हैं, उसका किसने बनाया, उस पर मतलब काम काम किसने करवाया, तो आपको याद रखना है कश्यप प्रथम को याद रखना है। किसको याद रखना है? कश्यप प्रथम को आपको याद रखना है। तो सिगिरिया गुफा किसने बनवाई, तो धातु सेन ने बनाई। उस पर चित्रण कार्य किसने करवाया, तो कश्यप सेन, जो धातु सेन का ही लड़का था, यानी कि धातु सेन क्या हो जाएंगे, फादर हो जाएंगे, ठीक है। धातु सेन क्या हो जाएंगे, फादर, और ये उनके क्या हो जाएंगे, बेटे हो जाएंगे, यानी कि उनके पुत्र हो जाएंगे। बात क्लियर हुई? अगर हम बात करें ये हमारे समक्ष कब आती है, हमको कैसे पता चलता है कि सिगिरिया गुफा भी दुनिया में है, यानी कि श्रीलंका में सिगिरिया गुफा भी है, सिगिरिया नाम की एक गुफा भी है जो बिल्कुल शेर के समान लगती है, सिंह के समान लगती है। तो कब हमें पता चला था? 1830 में पता चला था। किसके जरिए पता चला था? तो फोमर्स के जरिए पता चला था। किसके जरिए पता चला था? फोमर्स के जरिए, यानी कि मेजर फोमर्स ने 1830 में सिगिरिया गुफा की खोज की, ठीक है। चीज़ें बात समझ में आई? अगर पूछा जाए खोज कब हुई तो 1830, किसने की, तो मेजर फोमर्स ने की। बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट हम बात करें इसको अन्य किस नाम से बुलाया जाता है। अगर हम सिंगिरी को, सिगिरिया को अगर हम दूर से देखें तो हमको ऐसा लगता है एक शेर है, एक सिंह है, वो क्या है बिल्कुल आराम कर रहा है, सो रहा है, ठीक है, यानी कि सो रहा है और बहुत बढ़िया बढ़िया सपने देख रहा होगा, यानी कि बिल्कुल लगता है आराम की कंडीशन में सो रहा है, आ, मतलब रेस्ट की पोजीशन में है, और दूर से बिल्कुल ऐसा लगता है शेर के समान है, ठीक है, यानी कि उसको देखने में लगता है एक शेर है, वो क्या है, सो रहा है, ठीक है। तो हो सकता है इसका नाम क्या पड़, हो सकता है इसी वजह से इसका नाम पड़ा हो सिंहगिरी पड़ा हो, क्योंकि सिंह का मतलब होता है शेर, ठीक है, सिंह का मतलब क्या होता है शेर, और गिरी का मतलब होता है पहाड़, तो हो सकता है इसी वजह से इसका नाम क्या पड़ा होगा, सिंहगिरी पड़ा होगा। जो बाद में बदलते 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 बदलते, यानी कि चेंज होते होते चेंज होते होते उसका नाम क्या पड़ गया, सिगिरिया पड़ गया। तो बात समझ में आई। पुराना नाम क्या हो जाएगा आपका, ओल्ड नेम क्या हो जाएगा, सिंगरी हो जाएगा, और नया नाम क्या हो जाएगा, सिगिरिया हो जाएगा। बात क्लियर हुई कि जाहिर सी बात है जब कोई नाम होता है लेकिन जब पीढ़ी दर पीढ़ी जब चीज़ें आती हैं, वन बाई वन जब चीज़ें आती हैं, ठीक है, तो उसके कुछ नाम में भी चेंजेस या बदलाव आ जाते हैं। इसी तरीके से सिगिरिया का नाम बदल के क्या हो गया, सिंहगिरी का नाम बदल के क्या हो गया, सिगिरिया हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर अब हम लोग किस नाम से जानते हैं, सिगिरिया नाम से जानते हैं। एग्जाम में पूछा जाएगा सिंहगिरी को पुराना नाम क्या था, सॉरी अगर पूछा जाए सिगिरिया का पुराना नाम क्या था तो सिंहगिरी, अगर पूछे सिंहगिरी का नया नाम क्या है तो सिगिरिया। ठीक है, तो एक जैसे नाम है, थोड़ा सा बोलने में दिक्कत हो जाती है। तो सिगिरिया आपको यहाँ पर बात क्लियर हो गई। किसके समान लगता है, बिल्कुल सिंह है और वो बिल्कुल सो रहा है, इसी वजह से इसका नाम ऐसा पड़ा होगा। फिर हम बात करें, देखिए अगर हम बात करें बौद्ध धर्म की बात करें या महात्मा जो क्या कहते हैं अशोक की बात करें, तो अशोक मौर्यकालीन सम्राट था, आपको पता है। ठीक है, अशोक जो था मौर्यकालीन सम्राट था, इन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया था, आपको पता है। इन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु लोगों को आगे मतलब अलग अलग जगहों पे भेजा था। इसी तरीके से उन्होंने अपने पुत्र किसको, महेंद्र को, अपने पुत्र महेंद्र को और अपनी पुत्री संघमित्रा को कहाँ भेजा था, श्रीलंका में भेजा था। किस वजह से भेजा था, तो धर्म के प्रचार की वजह से भेजा था। कौन सा धर्म, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार की वजह से महेंद्र को और संघमित्रा पुत्री को वहां पर भेजा था। महेंद्र उनके बेटे का नाम था, संघमित्रा उनकी बेटी का नाम था। महेंद्र को एक शाखा दी थी, किसकी शाखा दी थी, बौद्धि वृक्ष की शाखा दी थी। बौद्धि वृक्ष क्या है, यानी कि प्रेजेंट टाइम इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीपल का पेड़ बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से पीपल के पेड़ की शाखा को लेकर के महेंद्र को और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा गया था। तो ऐसा जाहिर होता है, इसी से पता चलता है कि कहा जाता है कि भारत और श्रीलंका के बीच में जो सांस्कृतिक आदान प्रदान हुआ था इसी के बाद से स्टार्ट हो गया था। यानी कि भारत और श्रीलंका के मध्य जो सांस्कृतिक आदान प्रदान यानी कि वार्तालाप कह सकते हैं या रिलेशन जो होता है डेवलप होता है, तो इसी के बाद जो है डेवलप हुआ था। ठीक है, बात क्लियर हुई। तो ये बात कब की है, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व की बात है, क्योंकि आपको पता है मौर्य जो काल था वो क्या है, ईसा पूर्व का काल है। ठीक है, सबसे पहले आपके चंद्रगुप्त मौर्य आते हैं, फिर बिंबिसार आते हैं, फिर आपके अशोक आते हैं। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य इनके कौन थे, दादा थे, और अशोक कौन है, इनके पोते थे। यानी चंद्रगुप्त मौर्य के पोते कौन हो जाएंगे, अशोक हो जाएंगे। पोते बोलो पौत्र बोलो, बातें किए। फिर हम बात करते हैं छठी शताब्दी के बौद्ध ग्रंथ महावंश के हिसाब से। एक क्या है, छठी शताब्दी में एक बौद्ध ग्रंथ था, क्या नाम जिसका है, महावंश में लिखा हुआ है। उसमें जो है मैंने अभी आपको बताया धातु सेन राम के राजा बताया जिन्होंने सिगिरिया गुफा को बनवाया था। ठीक है, तो ये हम कैसे जानते हैं कि धातु सेन ने सिगिरिया गुफा को बनवाया, कैसे हमें पता चला? तो यहाँ अगर, अगर महावंश को हम देखें जो बौद्ध धर्म का ग्रंथ है, इसमें ऐसा लिखा हुआ है कि धातु सेन के राजा जो कब के थे, चौथी शताब्दी के थे, उनकी दो रानियाँ थी। ठीक है, अभी मैं आपको बताऊं जो धातु सेन जो राजा थे वो बहुत ज़्यादा धर्म को मानने वाले थे, तो इस तहत उन्होंने बहुत सी जो है विहार वगैरह बनवाए, बहुत सी मतलब अच्छे अच्छे काम इन्होंने किए। किसने, धातु सेन राजा ने। ठीक है, तो ये जो है मतलब काफ़ी नीति निपुण थे, यानी धर्म पढ़ाए, धर्म मतलब धर्म को मानने वाले थे, बिल्कुल रूल रेगुलेशन वाले थे। कहने का मतलब कि एक राजा होते हैं, एक विलासिता में रहते हैं, मतलब ऐश करते रहते हैं, एक मतलब इधर लड़कियों के साथ जा रहे हैं, उधर लड़कियों के साथ जा रहे हैं, लेकिन एक राजा होते हैं जो अपनी प्रजा का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। तो उन्हीं में से एक धातुसेन राजा थे जो क्या है, बहुत ही धर्म परायण या प्रजा के लिए सोचने वाले या नीति वगैरह मतलब कहने का रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग चलने वाले धातुसेन नाम के राजा थे, जो कब की बात है, चौथी शताब्दी की बात है। उनकी क्या है, दो पत्नियां थी, उनकी दो पत्नियां थी और दो पत्नियों से दो पुत्र थे और क्या थी, एक पुत्री थी। ठीक है, दो पुत्र और पुत्री। पुत्र का नाम क्या था, मोगलायन। पुत्र का नाम क्या था, मोगलायन। और पुत्री मोगलायन एक पुत्र हो जाएगा, एक हो जाएगा कश्यप जो पुत्र हो जाएगा, और पुत्री का नाम क्या था, रूपवती। ठीक है, तो रूपवती का नाम था। बात क्लियर हुई, मैं क्या बता रही हूँ कि धातुसेन नाम के एक राजा थे चौथी शताब्दी में, उनके दो रानियां थी, उनसे क्या है, दो पुत्र एक पुत्री थी। पुत्र का नाम क्या था, मोगलायन और कश्यप, यानी कि एक का नाम क्या था मोगलायन और दूसरे का नाम क्या था, कश्यप था। ठीक है, ये हो गई, यहाँ पर बात हो गई। और इनकी पुत्री का नाम क्या था, रूपवती कन्या इनका नाम था। अब होता क्या, जो रूपवती कन्या के जो हस्बैंड थे, यानी कि जो इनके दामाद थे, किसके दामाद, धातुसेन के जो दामाद थे, तो कहा जाता है कि धातुसेन के धातुसेन ने आ, अपने दामाद की माँ को जिंदा जलवा दिया था, जिंदा जलवा दिया था। तो उसी के मतलब बदला लेने की वजह से, उसी के प्रतिशोध लेने की वजह से धातुसेन के जो दामाद जो था उसने क्या किया, मोगलायन और कश्यप के बीच में फूट डलवा दी। जाहिर सी बात उसको बदला लेना था राजा राजा से, धातुसेन से बदला लेना था, तो उसने क्या किया, उसने सोचा किस तरीके से बदला लिया जाए, तो उसने क्या किया, आ, उनके दोनों लड़कों में आपस में फूट डलवा दी, यानी कि इत्तेफाक पैदा कर दिया और आपस में उनकी लड़ाई मतलब हो गई होगी, यानी कि जाहिर सी बात राजा महाराजा तो वैसे भी लड़ाई झगड़े बहुत करते हैं। ठीक है, तो किस वजह से किया था आपको याद रखना है, तो दामाद की माँ को जिंदा जलवा दिया था कहा जाता है ऐसा धातुसेन ने, तो इसी के प्रतिशोध में इन्होंने ऐसा किया था। जिसके तहत क्या हुआ, मोगलायन जो था, यानी कि उसका जो पुत्र मोगलायन था, वो अपने प्राणों की रक्षा के लिए, यानी कि अपने जान बचाने के लिए भारत की ओर प्रस्थान कर गया, यानी कि भारत में भाग आया था। श्रीलंका से कहाँ भाग आया था, भारत में भाग आया था। किस वजह से, अपने प्राणों की रक्षा। हो सकता है भाई उनको मारने जा रहे हो तो हो सकता है ऐसा कुछ हुआ होगा, तो अपने प्राणों को बचाने के लिए, अपनी जान की रक्षा के लिए वो कहाँ कहाँ प्रस्थान कर गए थे, भारत की तरफ प्रस्थान कर गए थे। और जो दूसरा पुत्र था जो कश्यप था, तो कश्यप ने बाद में क्या किया, अपने जो पिता को, यानी कि पिता को धातुसेन को दीवार में जिंदा चुनवा दिया। ठीक है, कश्यप जो था, कश्यप प्रथम की यहाँ पर बात हो रही है, कश्यप प्रथम जो था उसने अपने फादर को, धातुसेन को दीवार में जिंदा चुनवा दिया। अब ऐसा लगता है कि पहले तो दीवार लगता है जिंदा सबको चुनवाने के लिए बनी थी। ठीक है, जितने लोगों का देखो कि उनको दीवार में जिंदा चुनवा दिया, इनको दीवार में जिंदा चुनवा दिया, दीवारें ना हो गई, बिल्कुल लगता है इंसानों की दीवारें बनवानी थी क्या। ठीक है, तो इसी तरीके से कश्यप प्रथम ने भी क्या किया, धातुसेन को दीवार में जिंदा चुनवा दिया, अपने बाप को जो है जिंदा जो है चुनवा दिया, जिंदा मतलब दीवार में गड़वा दिया।
नेक्स्ट हम बात करें, इसी तरीके से यहाँ पर बात करें, लेकिन फिर बाद में क्या होता है, जब हम लोग कोई, जब गलत काम कोई करता है, फिर उसको बाद में एहसास होता है तो वो क्या है पश्चाताप करता है। तो पश्चाताप की नीयत से वो कहाँ आ जाता है, इस गुफा में आ जाता है, किसमें, सिगिरिया गुफा में आ जाता है। क्योंकि जाहिर सी बात है, एक मंदिर एक तरीके का है, तो वहाँ पर वो शांति के लिए उसको बिल्कुल सुकून, क्योंकि कोई जब गलत करता है तो बाद में क्या होता है, उसके दिल में, उसके जहन में क्या है, मतलब एक तड़प सी होती है कि मैंने क्या कर दिया। तो उसी तरीके से कश्यप भी, कश्यप प्रथम भी पश्चाताप की नीयत से कहाँ पर आ जाता है, सिगिरिया गुफा आ जाता है। फिर वहाँ पर इसने भी बहुत अच्छे अच्छे काम कराए। तो इसीलिए कहा जाता है जो आपकी जो गुफा है, सिगिरिया गुफा है, उसमें जो चित्रणकार है किसने करवाया, कश्यप प्रथम ने कराया, इसी वजह से ऐसा कहा जाता है। ठीक है, तो बात क्लियर हुई। तो इस तरीके से धातु से आपके कश्यप प्रथम ने यहाँ पर चित्रों का निर्माण कराया और भी विहार वगैरह कराए और भी उसने बहुत अच्छे अच्छे काम किए, यानी कि बाद में वो सही हो गया था, बाद में पश्चाताप की नीयत से उसने सारा जो है पश्चाताप वगैरह किया, सारी चीज़ें मतलब उसने माफ़ी वाफ़ी मांगी। तो इस तरीके से बिल्कुल शांति की शांति की ज़िंदगी जीने के लिए वो कहाँ पर आ गया था, सिगिरिया गुफा आ गया था। बात क्लियर हुई। यहाँ पर कुछ चीज़ों को अपने वर्ड्स में समझिए तो आपको हमेशा वो चीज़ें याद रहती हैं। बिल्कुल बुकिश वर्ड्स को आप ना पढ़ा करिए, उससे चीज़ें बहुत ज़्यादा और जो है डिफ़िकल्ट लगने लगती हैं। ठीक है, उसने क्या है, राजप्रसाद बनाया। राजप्रसाद में क्या होता है, महल होता है, गुफाएं वगैरह खुदवाई किसने, कश्यप प्रथम ने। इससे पता चलता है कि इसने यहाँ चित्रणकार कराया। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको ये बता दी। फिर बात करते हैं, यहाँ पर मैंने आपको बताया था अजंता गुफा की खोज किसने की, 1830 में फोमर्स ने की। ठीक है, अब ये फोमर्स थे कौन, यहाँ पर बात करते हैं तो ये ब्रिटिश पदाधिकारी थे, यानी कि ब्रिटिश के ही एक अधिकारी थे मेजर फोमर्स, जिन्होंने 1830 में इसकी खोज की। अब ये खास करके खोज करने नहीं आ रहे थे, कोई भी चीज़ जो है वो कोई विद्वान वगैरह खोज करते हैं तो वो खास करके खोज करने नहीं आ रहे थे, वो अपनी यात्रा मतलब टहलने घूमने निकले थे और उनकी नज़र पड़ गई होगी, तो इस तरीके से उनको पता चल गया। तो इसी तरीके से मेजर फोमर्स भी अपनी यात्रा के दौरान, ठीक है, जो कौन थे, ब्रिटिश पदाधिकारी थे, उन्होंने 1830 में इसकी खोज की थी। बात क्लियर हुई। फिर हम बात करते हैं उसके बाद की बात करते हैं अठारह यानी कि 1889। ठीक है, 1889 की बात करते हैं। एक मिस्टर मुरे थे, ठीक है, मिस्टर मुरे थे, उन्होंने इसकी प्रतिलिपियां तैयार कराई। तो क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, मिस्टर मुरे ने मिस्टर मुरे ने सिगिरिया गुफा की प्रतिलिपियां कब तैयार करवाई? तो आपको 1889 आपको याद रखना है, 1889 आपको याद रखना है। मिस्टर मुरे ने 1889 में प्रतिलिपियां सिगिरिया गुफा की तैयार करवाई, जो क्या है तेरह पेस्टल में थी, यानी कि तेरह पेस्टल में थी और आठ जो है छापा में थी, यानी कि आठ जो थी रंगीन छायाचित्रों में थी, यानी कि छापा कला में थी। ठीक है, बात क्लियर हुई। आपको याद रखना तेरह जो थी वो पेस्टल रंग में थी और आठ जो थी वो आपको छापा में याद रखना है या छाया चित्रों में याद रखना है। छापा कला को, ग्राफिक आर्ट को मैंने पढ़ा रखा है, इसका यानी कि ग्राफिक आर्ट का डिटेल वीडियो बन रखे हैं। ठीक है, दो तीन वीडियो हैं, कम से कम तीन पार्ट उसके बने हुए हैं और ऑब्जेक्टिव की भी सीरीज बनी हुई, तो अगर आपने उसको ना देखा तो आप उसको जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि ग्राफिक आर्ट भी आपकी पूछी जाती है। हालांकि ग्राफिक आर्ट जो सिलेबस है वो आपका पीजीटी का है, लेकिन आपके टीजीटी में भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं।
फिर हम बात करते हैं आगे सुरक्षा हेतु काम। अब देखिए ये जो गुफा है, अब जाहिर सी बात इतना टाइम हो गया है तो जाहिर सी बात है इसमें कुछ ना कुछ खराबी तो आएगी, तो उसके सुरक्षा के लिए, उसके रख रखाव के लिए वो चीज़ें हमेशा वो सुरक्षित रहें, तो उसके लिए सरकार ने, यानी कि वहाँ की सरकार ने, श्रीलंका की सरकार ने काम किया। कब की कब बात है, तो 1895 से 1905 की बात है। अट्ठारह सौ पंचानवे से लेकर के 1905 के बीच, अट्ठारह सौ पंचानवे से लेकर के 1905 तक इन चित्रों को संरक्षित हेतु काम किया गया है। किसने काम किया? श्रीलंका की सरकार ने काम किया, ठीक है। श्रीलंका की जो पुरातत्व विभाग है उसने काम किया 1895 से लेकर 1905 तक की यह बात है। उसके लिए उसने किया क्या, इन चित्रों को क्या किया, एक हल्की तार की एक हल्की जाली उस पर लगा दी, यानी कि तार की बनी हुई हल्की उस पर जाली लगा दी, जिससे कि वहाँ के चित्र क्या है अब आगे और ना खराब हों। लेकिन फिर भी क्या होता है, वहाँ पर एक चित्रों का एक पोर्शन जो होता है, चित्रों का एक जो पोर्शन होता है वो गिर जाता है, जिसकी वजह से वहाँ की जो सरकार है, यानी कि 1967 को, 1967 को विदेशों से विशेषज्ञ को बुलाता है उसको संवारने के लिए, यानी कि उसको सेफ रखने के लिए, ठीक है। बात क्लियर हुई। तो अट्ठारह सौ पंचानवे, अठारह सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पाँच के बीच में सुरक्षा हेतु Sigirya गुफा में काम किया गया। उस पर तार की हल्की जाली लगवाई गई, जिसकी वजह से वो फोटोज़ जो हैं, जो पिक्चर्स हैं, वो और ज़्यादा नष्ट ना हो, ठीक है। फिर क्या हुआ, उसमें क्या होगा, दुर्भाग्यवश, यानी कि जाहिर सी बात है, जो दुर्भाग्यवश वहाँ पर क्या होता है, 1967 को एक पोर्शन गिर जाता है, चित्रों का पोर्शन गिर जाता है, तो जिसकी वजह से उसके रखरखाव की वजह से विदेशी विशेषज्ञों को बुलाया गया कि इसको किस तरीके से सुरक्षित रखा जाए इन फ्यूचर, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर सब चीज़ें यहाँ पर Sigirya गुफा में काम हुआ। नेक्स्ट हम बात करें गुफाएं की बात करते हैं कि गुफाएं कब, कहाँ, कैसे, ये हम बात करते हैं। अब देखिए विशुद्धि मग्न में ये बुद्ध घोष ने श्रीलंका के प्राचीन चित्र स्थानों के बारे में बताया, ठीक है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, विशुद्धि मग्न क्या है, ये आपको याद रखना, विशुद्धि मग्न क्या है, ये क्या है, एक मतलब ग्रंथ है जो कब का है, पांचवी शती का है। मैं बुद्ध घोष ने बताया, किसने लिखा था, बुद्ध घोष ने लिखा था। ने श्रीलंका के प्राचीन चित्रण स्थानों के बारे में बताया। उन्होंने बताया श्रीलंका में काफ़ी प्राचीन जो है चित्रण स्थान है, काफ़ी प्राचीन जो चीज़ें गुफाएं वगैरह हैं, ठीक है। लेकिन उनमें से अगर चित्रणकार की बात करें तो सिर्फ हमको कहाँ से साक्ष्य मिलते हैं, Sigirya में ही मिलते हैं। बात क्लियर हुई कि यानी कि बुद्ध मग्न में जो पाँचवीं शती की है ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, जो ये किसकी है ये आपको ये भी याद रखना, बुद्ध घोष की है। ऐसा लिखा हुआ है कि श्रीलंका में काफ़ी चित्रण स्थान, यानी कि काफ़ी चित्रण स्थान आपको श्रीलंका में मिल जाते हैं, लेकिन अगर हम साक्ष्यों की बात करें तो हमको सिर्फ Sigirya गुफा से ही मिलते हैं। बात क्लियर, एक एक पॉइंट को मैंने यहाँ पर लिख रखा है जिसमें कि आप बाद में जब वीडियो को देखने के बाद जब नोट्स देखें तो आपको सारी चीज़ें याद आ जाएँ।
यहाँ पर क्या है, छह अंताकक्ष हैं, यानी कि गुफाएं भी कह सकते हैं। यहाँ पर छह अंताकक्ष हैं या फिर इसको गुफाएं भी कभी-कभी एग्जाम में लिखा जाता है। लेकिन जो है समुचित एवं महत्वपूर्ण चित्र दो में ही मिले, लेकिन छह अंताकक्ष हैं, लेकिन अगर हम चित्र की बात करें तो सिर्फ हमको किसमें मिल जाते हैं, सिर्फ दो में ही मिल जाते हैं, ठीक है। और विंसेंट ने इसका नाम, यानी कि इन दो कक्षों का नाम क्या दिया है, ए और बी, यानी कि विंसेंट ने विंसेंट ने इसका नाम क्या दिया है, ए और बी, यानी कि पहले का नाम क्या दिया है ए और दूसरे का नाम क्या दिया है बी। अगर हम ए की बात करें, यानी कि ए गुफा की बात करें तो ये कितनी है, साढ़े छब्बीस फुट लंबा है, ठीक है, यानी कि साढ़े छब्बीस फुट ये लंबी गुफा है या कह सकते हैं कक्ष है। और अगर हम बी की बात करें तो ये क्या है, साढ़े इकतालीस फुट जो है लंबी है। बात बात हुई, समझ में आई? यानी कि ए की बात करें तो आपको छब्बीस, साढ़े छब्बीस याद रखना, एक मिनट छब्बीस की जगह मैंने बासठ लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना एक मिनट, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पर ए की बात करें तो ये आपकी हो जाएगी छब्बीस हो जाएगी, साढ़े छब्बीस हो जाएगी। और अगर हम बी की बात करें तो साढ़े क्या हो जाएगी, इकतालीस हो जाएगी। अब देखिए एक चीज़ और समझनी है, कुछ एक बुक में जो है इसमें उल्टा लिख गया है, ए की जगह बी वाला लिख गया है, बी की जगह ए वाला लिख गया है, तो आपको यही वाला याद करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे भारतीय चित्रकला का इतिहास, शायद उसमें कुछ गड़बड़ लिखा हुआ है, तो आप वहाँ पर से देख सकते हैं। तो आपको ए वाले में कितनी, साढ़े छब्बीस, और बी वाले में आपको याद रखना है साढ़े इकतालीस याद रखना है, ठीक है, क्लियर बात। अब यहाँ पर जो ए वाली जो गुफा है, जो ए वाला जो कक्ष है, वहाँ पर आपको चार इसमें नारी जो है मिल जाएंगी, चार जो रूपायनी स्त्री। अब यहाँ पर कुल रूपायनी स्त्री की बात करें तो यहाँ पर कुल रूपायनी स्त्री कितनी दी हुई है, इक्कीस दी हुई है, ठीक है। जिसमें ए में क्या है, चार आपको मिलती है और बी में आपको कितनी मिलती है, सत्रह मिलती है। ए में आपको चार मिलती हैं और बी में आपको सत्रह मिलती है। रूपायनी स्त्री का चित्र हम लोगों ने यहाँ पर स्टार्टिंग में देखा था, यहाँ पर देखा था, इस तरीके से यहाँ पर आपको चित्र मिल जाते हैं, यहाँ पर ये वाले आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सब चित्र आपको वहाँ पर Sigirya गुफा में मिल देखने मिल जाएंगे, आपको ये pdf मिल जाएगी, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं। बात क्लियर हुई? तो यहाँ पर इक्कीस रूपायनी चित्र मिल जाएंगे या, या इक्कीस रूपायनी स्त्रियों के चित्र मिल जाएंगे, जिसमें ए में क्या है चार है और बी में क्या है सत्रह है। अगर हम बात करें जो ए यानी कि गुफा की ए जो गुफा ए जो कक्ष है, इसमें जो नारी वगैरह जो बनाई गई हैं, जो स्त्रियां बनाई गई हैं, वो थोड़ी सी लंबी बनाई गई हैं, और बी की बात करें तो इसके कंपैरिजन में क्या है, थोड़ी सी छोटी बनाई गई हैं। बात समझ में आई? तो यहाँ पर थोड़ी छोटी बनाई गई, ये भी आपको याद रखना है। ए में क्या है, थोड़ी सी लंबी है और बी में क्या है, थोड़ी सी छोटी है ए की अपेक्षा, राइट। यहाँ पर मेघ कन्याएं आपको मिल जाती हैं, सब चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी, यानी कि इक्कीस में से आपको चार और सत्रह दोनों याद कर रखनी है। सत्रह और चार कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं, तो आपको ए और बी में इक्कीस रुपये कन्या मिल जाएंगी। यहाँ पर यहाँ पर कुलीन महिला आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने यह पिक्चर ले रखा है, तो ये क्या है, कुलीन महिला है जो अपने हाथ में पुष्प लिए। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कुलीन महिला जो अपने हाथ में पुष्प लिए ये कहाँ का चित्र है, तो आपको Sigirya गुफा याद रखना है।
फिर अदर फैक्ट्स देखते हैं, यहाँ पर कौन कौन सी और फैक्ट्स है, कौन कौन से एग्जाम में चीज़ें पूछी जाती हैं। देखिए इसका पुराना नाम क्या, श्रीलंका का पुराना नाम क्या हो जाएगा, आपको सिंघल याद रखना है, ताम्रपर्णी याद रखना है, अमरद्वीप याद रखना है, आम्र याद रखना है और आम्रद्वीप। तो ये सारे इसके क्या हो जाएंगे, पुराने नेम हो जाएंगे। सिंघल आपको याद रखना है, ताम्रपर्णी याद रखना है, अमरद्वीप हो जाएगा, आम्र भी इसका नाम है और आम्रद्वीप भी इसका नाम है। Sigirya गुफा अजंता की गुफा संख्या 16 और 17 की समकालीन है। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था बाघ की जो गुफा है वो अजंता की गुफा जो गुफा नंबर एक, गुफा नंबर दो के समकालीन है। उसी तरीके से अजंता की गुफा नंबर जो 16 और जो 17 है वो क्या है, सिगिरिया के समकालीन है। यानी कि आप रिलेट करके चीज़ों को याद रखिए तो आपको चीज़ें याद रहेंगी। ठीक है, तो यहाँ पर सिगिरिया की जो गुफा जो है वो अजंता की गुफा, गुफा नंबर सोलह और गुफा नंबर जो सत्रह है वो क्या है, सिगिरिया गुफा के समकालीन है। अब गुफा नंबर सोलह सत्रह का काल क्या था आपको मैंने बताया था, तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है तीन सौ पचास ईसा पूर्व ईस्वी से लेकर के पाँच सौ ईस्वी। ठीक है, तीन सौ पचास ईस्वी से लेकर के पाँच सौ ईस्वी जो है गुफा नंबर सोलह सत्रह अजंता की जो गुफा नंबर सोलह सत्रह जो थी वो तीन सौ पचास से लेकर तीन पाँच सौ तक की उसका कार्यकाल था। ठीक है, और इसका भी कार्यकाल आपको मैंने बताया चौथी और पाँचवीं शती यहाँ पर भी है। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या हो जाएगी, ये इसकी समकालीन यहाँ पर हो जाएगी। फिर बात करते हैं जो यहाँ की जो प्रतिलिपियाँ तैयार की गई हैं, यानी कि जो आपकी Sigirya गुफा की जो प्रतिलिपियाँ तैयार की गई है ये कहाँ पर संग्रहित है, तो ये कोलंबो संग्रहालय में ही संग्रहित है। ठीक है, तो ये कोलंबो संग्रहालय में ही Sigirya गुफा की प्रतिलिपियाँ संग्रहित हैं, रखी हुई हैं। ठीक है, अब हम बात करें गीली भित्ति या सूखी भित्ति। अजंता में क्या है, सूखी भित्ति पे काम हुआ है, और जो है एलोरा में, सॉरी अजंता में क्या है, सूखी भित्ति में काम हुआ है, जबकि सिगिरिया में क्या है, गीली भित्ति पे भी काम हुआ है। अब इसमें भी लोगों के मतभेद हैं, कुछ लोग कहते हैं सूखी, कुछ लोग कहते हैं गीली, लेकिन यहाँ पर जब पूरा ओवरऑल जब उस पर और डिस्कशन वगैरह किया गया तो ऐसा पता चला कि यहाँ पर गीली भित्ति पे ही काम किया, क्योंकि उसके जो चित्र है उसमें जो उभार है, उसमें जो चमक है, तो उस हिसाब से यहाँ पर पता लगाया गया कि यहाँ पर क्या है, अजंता में सूखी भित्ति, जबकि सिगिरिया में क्या हो जाए, गीली भित्ति पे काम किया गया है। ठीक है, यानी कि फ्रेस्को ब्यूनो पे काम किया गया है। यहाँ पर भी नीले रंग का यूज हुआ, जैसे अजंता में मैंने बताया था लास्ट में नीले रंग का यूज हुआ है, उसी तरीके से सिगिरिया में भी, सॉरी इस यहाँ पर नीले रंग का यूज नहीं हुआ है। ठीक है, अजंता में आपका नीले रंग का यूज हुआ था, ठीक है, और वो भी लास्ट में लेकिन यूज़ हुआ था। बाघ में भी आपका नीले रंग का यूज़ हुआ है, लेकिन आपका Sigirya गुफा में नीले रंग का यूज़ नहीं हुआ है। यहाँ पर किस किस रंगों का यूज़ हुआ आपको याद रखना है, लाल हो जाएगा, काला हो जाएगा, सफ़ेद हो जाएगा, हरा हो जाएगा, यानी इन रंगों का यूज़ Sigirya गुफा में हुआ है। यहाँ पर सीधे आपको याद रखना है किस रंग का यूज़ नहीं हुआ है, तो यहाँ पर आपका नीले कलर का यूज़ नहीं हुआ है। यहाँ पर जो स्त्रियाँ बनाई गई हैं, यहाँ पर जो स्त्रियाँ बनाई गई हैं जो स्त्रियों की जो आंखें हैं वो भी क्या है, आंखों में जो पुतली होती है वो भी क्या है, दो कलर्स में बनाई गई हैं, यानी कि आंखों में भी लेंस लगा दिया गया है, वो भी अलग अलग तरीके का लेंस लगा दिया गया है, ठीक है। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, Sigirya गुफा की जो स्त्रियां हैं, जो रूपायन स्त्रियां हैं, उन्होंने क्या है, आंखों में लेंस लगा रखा है, वो भी अलग अलग कलर का लेंस लगा रखा है, ठीक है। तो आंखों की पुतलियाँ अलग अलग रंग की बनाई गई हैं, कहीं काली, कहीं हरी और कहीं हल्की पीले रंग की बनाई गई है। कहाँ? Sigirya गुफा में रूपायनी जो स्त्री है उनकी आंखों की पुतली की बात हो रही है। यहाँ पर टेम्परा रंग का यूज हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, टेम्परा रंग का भी यूज हुआ है। यहाँ पर जो आकृतियाँ बनी हुई हैं वो क्या है, भीड़ भाड़ वाली नहीं है, यानी कि बहुत ज़्यादा पिक्चर्स में बहुत ज़्यादा आकृतियाँ नहीं बनाई, या तो आकृति एकल है या वो जोड़े में बनाई गई हैं। यानी कि जैसे कि देखा होगा कुछ पिक्चर्स में बहुत आकृतियाँ इतनी ज़्यादा बनाई जाती हैं, तो यहाँ पर ज़्यादातर जो आकृतियाँ हैं वो क्या या तो एकल हैं या तो युग्म यानी कि जो है कपल वाइज बनाई गई हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली चीज़ें यहाँ पर नहीं बनाई गई हैं, ठीक है। फिर ईवी हैवल ने क्या कहा, देखते हैं यहाँ पर। ईवी हैवल ने Sigirya के चित्रकारों के सौंदर्य बोध को तथा दक्षता को किससे मतलब किससे कंपेयर किया है, जो आपके पाश्चात्य कलाकार है, पाश्चात्य कलाकार जो बोत्तिचेली हैं उनसे कंपेयर किया है। यानी कि ईवी हैवल ने Sigirya गुफा के चित्रकारों के सौंदर्य बोध यानी कि Sigirya गुफा में जिन चित्रकारों में जिन, जिन चित्रकारों ने काम किया है तो उनकी काबिलियत को देख के, उनकी दक्षता को देख के, उनके सौंदर्य को किस तरीके उभारा उन्होंने है, तो उसको मतलब उसको किसने मतलब किससे समान बताया गया है, तो बोत्तिचेली के हिसाब से बताया। जैसे कि बोत्तिचेली है, बोत्तिचेली कहाँ के हो जाएंगे, वो आपके पाश्चात्य जब आप कला पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप पढ़ेंगे, ठीक है। बात क्लियर हुई। तो यहाँ पर ईवी हैवल ने किससे कंपेयर किया, पूछा जाएगा ईवी हैवल ने Sigirya गुफा में, Sigirya गुफा को किससे कंपेयर किया गया, तो बोत्तिचेली से कंपेयर किया गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब देखिए यहाँ पर ईवी हैवल का फुल फॉर्म मैंने लिख रखा है। ईवी हैवल का फुल फॉर्म मतलब फुल नेम क्या था, तो इनका नेम था अर्नेस्ट बिनफील्ड हैवल। तो इस तरीके से इनका होना चाहिए ई बी हैवल होना चाहिए, लेकिन आपको ज़्यादातर बुक में यहाँ पर बी की जगह पर वी लिखा मिल जाता है, तो आपको ई वी हो या बी हो, क्योंकि देखा गया होगा कि आप लोग देखते हैं बहुत से लोग क्या होते हैं, विकास को विकास बोलते हैं, विकास को क्या बोलते हैं, विकास बोलते हैं, ठीक है। वैभव को क्या बोलते हैं, वैभव बोलते हैं, या बोलते हैं इंग्लिश को क्या बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं। यानी कि प्रोनाउंसिएशन जो है लोगों का थोड़ा सा गड़बड़ होता है किसी किसी लोगों का। तो कहने का मेरा सेंस ये है, तो ई बी हैवल हो या ई बी हैवल हो, आपको दोनों याद रखना है। फुल नेम इनका क्या है, अर्नेस्ट बिनफील्ड हैवल इनका फुल नेम है, ठीक है। तो आपको इस अच्छे से याद रखना है, एग्जाम में आपका कुछ लिखा जाए तो आप समझ जाइएगा। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने Sigirya गुफा के बारे में पढ़ी, सारी फैक्ट जितने भी फैक्ट पूछे जाते हैं यहाँ पर सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की। तो उम्मीद करते हैं आपको चीज़ें समझ में ज़रूर आई होंगी। अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप प्लीज़ दूसरों के साथ भी वीडियोस को शेयर किया कीजिए, ठीक है। दूसरों की भी हेल्प किया करिए, जितने भी आपके फ्रेंड हैं जो प्रेपरेशन कर रहे हैं तो उनको भी वीडियोस को शेयर कर दिया करिए, ठीक है। तो अब हम अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो सभी को जय हिंद, जय भारत।